हेलो दोस्तों तो आज हम करेंगे अपनी एक्सरसाइज 8.3 जिसमें हमें बोला है क्या करने को डिवाइड, क्योंकि हमने बोला ही था कि अब टू से लेके जितनी भी रहेंगे आगे सब में डिवाइड ही होगा, बस थोड़ा सा लेवल चेंज होता जाएगा। अब देखो हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन दिया है, x plus two x square plus three x की पावर फोर माइनस एक्स की power five by two x. कह रहा है कि इस पूरे पोलिनोमियल को है ना टू से डिवाइड कर दो। तो क्या करेंगे हम? हम लिखेंगे इसको ना, पहले हम ऐसे नहीं लिखेंगे, इसको हम यहाँ से शुरू करेंगे, ठीक है। मेरे को थोड़ा अच्छा लगता है बड़ी पावर से छोटी पावर की तरफ जाने में, तो मैं अपने कन्वीनियंस के हिसाब से इसको ऐसे लिख दे रही हूँ। आप चाहो तो ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, बस मुझे अच्छा लगता है लगता है ऐसे लिखने में, इसलिए मैं ऐसा लिख रही हूँ। अब डिवाइड करना है तो डिवाइड करो। अब देखो जब भी हमारे पास ऐसे दिया होता है a plus b divide by x, तो इसका मतलब क्या होता है कि ए जो है वो एक्स को भी डिवाइड करेगा, जो ए है एक्स से डिवाइड होगा और बी एक्स से डिवाइड होगा, मतलब इनको अलग अलग लिख लेंगे, एक बार इसके नीचे एक बार इसके नीचे। और अगर ऐसा दिया हुआ a plus b plus c by x, तो क्या करेंगे, a by x b by x plus c by x, मतलब अलग अलग लिख सकते हैं। तो हम भी यहाँ पे क्या करेंगे, सेम ही करेंगे कि जितनी भी दी है सबके नीचे यही लिखेंगे। क्या हो जाएगा हमारे पास, माइनस एक्स की power five by two x plus three x की power four by two x plus two x की power two by two x plus x की x divide by two x. तो हमारे पास आंसर क्या हो जाएगा ऐसे में, यहाँ देखो वन बाय टू, ये तो एज it is रहेगा, यहाँ पे पावर फाइव है, यहाँ पे है फोर, तो पावर क्या हो जाएगी five minus one plus three by two, यहाँ पे फोर पावर है, यहाँ वन है, तो पावर क्या हो जाएगी four minus one plus two से टू कैंसिल, एक्स यहाँ पे टू पावर है, यहाँ वन, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे टू माइनस वन प्लस यहाँ पे तो कोई पावर नहीं, एक्स एक्स कट गया, तो यहाँ बचा वन बाय टू, तो आंसर क्या हो जाएगा minus one by two x की power four plus three by two x की पावर थ्री प्लस एक्स की power one plus one by two, ठीक है। तो डिवाइड करके यह आ गया हमारा आंसर। और यहाँ पे हमें वो फॉर्मूला लिख देना है पिछली एक्सरसाइज जैसा, ए की पावर एम डिवाइड बाय ए की power n is equal to a m minus n, ठीक है। ये हो गया हमारा क्वेश्चन वन। अब देखते हैं क्वेश्चन टू।
सेकंड क्वेश्चन है y raise to power four minus three x y cube minus three y cube plus one by two y cube y square. तो इसको थ्री से थ्री वाई से डिवाइड करना तो कैसे लिखेंगे? वाई की power four minus three y की power three plus one by two की power y one by two y की power two divide by three y. अब क्या करते हैं, सबके नीचे अलग अलग लिख देते हैं, वाई की power four by three y plus three y की power three by sorry plus नहीं है, हम माइनस है, three y plus one by two y, और ये जो थ्री वाई इसको कहाँ लिखेंगे, यहाँ पे हो जाएगा ये थ्री वाई, ठीक है, क्योंकि ये तो नीचे ही है डिवाइड में और ये भी डिवाइड में है। अब यहाँ पे आंसर क्या आएगा, वन बाई थ्री वाई की power four minus one minus three से थ्री कैंसिल, सो वाई की power three minus one plus one by two three ज़ा सिक्स, वाई की पावर टू माइनस वन, तो क्या आंसर हो जाएगा, वन बाई थ्री वाई की पावर थ्री माइनस वाई की power two plus one by six y की पावर वन, और जब वन होती है तो हम कुछ लिखते नहीं हैं, यहीं पे हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा कंप्लीट। यहाँ पे हम लिख सकते हैं A M divide by A N is equal to A M minus N, ठीक है। ये हो गया हमारा क्वेश्चन सेकंड। अब देखते हैं क्वेश्चन थर्ड। तो इसको डिवाइड करेंगे हम किससे, टू ए से। उसके लिए क्या करेंगे, minus four a three, two a सबके नीचे लिख लेंगे, plus four a square plus a. अब टू को सबसे नीचे लिखेंगे मतलब minus four a three by two a plus four a square by two a plus a by two a, ठीक है। करो अब, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, मीन्स माइनस टू ए की पावर थ्री माइनस वन, यहाँ पे तो वन ही है, प्लस टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, यहाँ पे ए की power two minus one plus one by two, a से ए कैंसिल, कुछ बचा ही नहीं। या फिर ऐसे भी कर सकते हो सिंपल वन माइनस वन, तब भी जीरो ही होएगा, तो कोई ज़रूरत भी नहीं है ऐसा करने की। करना चाहो तो कर सकते हो, कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा क्वेश्चन पे। यहाँ क्या हो गया, माइनस टू ए की पावर थ्री में से टू गया, थ्री में से वन गया two, plus two a two में से वन गया one plus one by two. तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन थर्ड। अब देखते हैं क्वेश्चन फोर्थ। बाकी अगर यहाँ लिखना चाहो तो क्या लिख सकते हैं, A M divide by A N is equal to A M minus N, ठीक है। अब देखते हैं क्वेश्चन फोर। अरे माइनस एक्स की पावर सिक्स, टू एक्स की पावर फोर, फोर एक्स की पावर थ्री और टू एक्स की पावर टू, इसको रूट टू एक्स स्क्वायर से करना है, तो करेंगे भाई क्या, माइनस एक्स की power six plus two x की power four plus four x की power three plus two x की power two divide by root two x square. अब क्या करेंगे, सबके नीचे अलग अलग, एक्स की power six by root two x square plus two x की power four by root two x square plus four x की power three by root two x square plus two x square की power root two x square. ठीक है, क्या हो जाएगा यहाँ पे one by root two as it is minus x की पावर सिक्स में से सिक्स माइनस टू प्लस यहाँ पे देखो टू क्या होता है, root two into root two क्या होता है हमारे पास टू। तो अगर हमारे पास लिखा है root two into root two ऐसे करके तो हमारे पास एक ही रूट टू बचेगा। तो इसका मतलब यहाँ पे हमारे पास क्या वैल्यू हो जाएगी, इस रूट टू से टू को काटेंगे तो यहाँ पे बचेगा सिर्फ रूट टू एक्स की power four minus two plus four है, फोर को क्या लिख सकते हैं टू इंटू टू, यानी कि two into root two into root two, यानी कि एक टू को रूट टू में तोड़ लेंगे तो हमारे पास क्या बचेगा टू रूट टू बच जाएगा। ठीक है, अगर एक को हटाएंगे तो यानी कि एक अगर फोर के टू का एक रूट टू हटा देंगे तो हमारे पास क्या बचेगा टू रूट टू और एक्स की power three minus two plus यहाँ पे इससे कैंसिल करेंगे तो बचेगा सिर्फ एक रूट टू एक्स की पावर टू माइनस टू। काटना चाहो तो काट भी सकते हो। तो आंसर क्या आ जाएगा one by root two x की power four plus root two x की power two plus two root two x की पावर वन, यानी कुछ नहीं लिखेंगे, प्लस रूट टू। तो ये हो जाएगा हमारा आंसर क्वेश्चन नंबर फोर का। ठीक है, इस तरह से। अब देखते हैं क्वेश्चन फिफ्थ। फिफ्थ क्वेश्चन में तो ऐसा हमारे पास कोई झंझट ही नहीं है तो, तो बिल्कुल ही सिंपल हो गया। Minus four a cube plus four a square plus a divide by two a, क्या हो जाएगा minus four a cube by two a plus four a square by two a plus a by two a. Two one ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, माइनस टू बचा ए की power three minus one plus two one ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू ए की power two minus one plus a से ए कैंसिल बचा क्या वन बाय टू। तो आंसर क्या हो गया माइनस टू ए की पावर थ्री में से वन गया टू प्लस टू ए की पावर टू में से वन गया वन, यानी लिखना नहीं यहाँ पे क्या बचा है वन बाय टू। ये हमने कहाँ से करा ए की power m divide by a की power n is equal to a की पावर एम माइनस एन। ठीक है, इस तरह से। तो ये हमारा क्वेश्चन हो गया फिफ्थ। अब देखते हैं क्वेश्चन सिक्स्थ। अब देखो सिक्स्थ है हमारे पास इसी तरह से जैसे पहले करा है। तो सबसे पहला क्या करते हैं, जो थ्री ए लिखा है उसको डिवाइड करते हैं। रूट थ्री ए की power four टू रूट थ्री ए की power three plus three a square minus six a divide by three a. अब क्या करते हैं, सबके नीचे अलग से लिखते हैं। थ्री ए की power four three a plus two root three a की power three three a plus three a square by three a minus six a by three a. ठीक है, अब देखो रूट थ्री, रूट थ्री ऊपर है और नीचे थ्री को क्या लिख सकते हैं हम, root three into root three लिख सकते हैं। तो जब काटेंगे कट जाएगा तो बचेगा क्या, रूट थ्री, यानी कि यहाँ पे कट के क्या बच जाएगा आगे, यहाँ पे कट के क्या बच जाएगा, one by root three a की power four minus one plus यहाँ पे देखो थ्री से ये एक कटेगा तो क्या बचेगा, टू बाय रूट थ्री, क्योंकि एक ही रूट बचेगा यहीं पे, और ए की पावर क्या हो जाएगी, three minus one plus three से three cancel means a two minus one minus three one ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, ए से ए कैंसिल, तो यहाँ बचा ए टू है, तो आंसर क्या हो जाएगा, one by root three a की power three plus two by root three a की power two plus a minus two. ठीक है, ये हो गया हमारा क्वेश्चन सिक्स। और यहाँ पे हमने कैसे किया, a m divide by a n is equal to a m minus n. तो ये था हमारा क्वेश्चन सिक्स एक्सरसाइज 8.3 का। और यहाँ पर हमारी एक्सरसाइज 8.3 होती है कंप्लीट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं।